जब कभी कुछ अच्छा या चटपटा सा खाने का मन करे और तो आप ये ब्रेड से बनी हुई वेजिटेबल चीज़ी डिस्क ज़रूर से ट्राई करें। बहुत ही आसान है बनाने में और बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो ब्रेड ले लिए हैं और मैंने यहाँ पर वाइट वाला ब्रेड लिया। आप इसकी जगह ब्राउन वाला ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इस तरह से इसे काट लीजिए राउंड शेप में तो कटोरी से या ग्लास से आप किसी भी तरह से इसे राउंड शेप में काट लीजिए और दूसरे वाले को भी मैं इस तरह से कट कर लूँगी। तो यहाँ पर हमें दो इस तरह से कट कर लेना और उसके बाद हमें इस वाले को जो हमने दूसरा काटा ना, इसको हमें छोटे वाले, इससे छोटे साइज़ का कटर लेना है। इस तरह से ग्लास से कट कर लीजिए और अब इसको हमें साइड में रख देना और इस वाले ब्रेड को ले लीजिए और इसके ऊपर इसे इस तरह से रख दीजिए। तो ये हमारा ब्रेड का डिस्क बन गया। इस तरह से मैंने तीन बनाकर रख लिए और अब हमें इसके लिए फीलिंग्स के लिए इसका मसाला तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च को बारीक काट लिया, गाजर काट लिया है, टमाटर को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया और एक बड़े साइज़ का प्याज को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया। ऊपर से मैंने दो चम्मच इसमें शेजवान सॉस डाला, दो चम्मच मेयोनीज डाल रही हूँ मैं। और अब बहुत थोड़ा सा मैं स्वाद के अनुसार इसमें डाल रही हूँ नमक। तो नमक हमें इसमें बहुत ही थोड़ा सा डालना है और एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है चिली फ्लेक्स और आप सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी उसमें मैं थोड़ा सा इसमें ऊपर से डालूँगी चीज़। तो यहाँ पर हमने चीज़ डाला है, जो प्रोसेस चीज़ होती है वो मैंने डाला, आप मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारा फीलिंग्स के लिए मसाला बनके तैयार है। तो बस यहाँ पर हमें ले लेना है ब्रेड जो हमने बना के डिस्क बना के तैयार किया। बस इसके ऊपर मैं लगा दे रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस, क्योंकि मैं इसमें पिज़्ज़ा का टेस्ट दे रही हूँ, इसलिए मैं इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगा रही हूँ। आप इसकी जगह टमाटो सॉस या फिर मेयोनीज जो भी आपको पसंद हो आप लगा सकते हैं या फिर बटर लगा सकते हैं। तो बस उसके ऊपर हमें इस रिंग को रख देना और जो हमने फीलिंग्स के लिए मसाला बनाया उसे हमें इसमें भर देना है। तो बस अच्छे से भर दीजिए आप इसको और उसके ऊपर हमें डाल देना है चीज़। तो चीज़ अच्छे से डालिए जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऊपर से डेकोरेट कर देंगे और उसके बाद थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल दूँगी। और बस यहाँ पर जो हमने शिमला मिर्च लिया है, गाजर लिया, उससे ऊपर से इस तरह से इसे लगा दीजिए, जिससे ये बहुत ही अच्छा दिखता है। तो बस अभी हमारा पे यहाँ पर वेजिटेबल पिज़्ज़ा डिस्क बन के तैयार है, इसे अभी हम सेक लेते हैं। तो यहाँ मैंने तवा लिया है और इसके ऊपर मैंने लगा दिया थोड़ा सा बटर और उसके बाद गैस को एकदम धीमा रखना है हमें और बस इसे रख के हमें ढक्कन लगाकर सेक लेना है। तो थोड़ा सा इसमें बटर लगा दीजिए आसपास से अच्छे से, जिससे ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और टेस्ट भी इसका अच्छा आएगा। तो थोड़ा सा बटर लगा दिया और ढक्कन लगाकर हमें इसे धीमी गैस पर पाँच मिनट के लिए अच्छे से सीखने देना है, जब तक इसका चीज़ मेल्ट ना हो जाए। तो बस पाँच मिनट मैंने इसे धीमी गैस पर पका लिया और ये देखिए अच्छे से इसका चीज़ मेल्ट हो गया है। तो बस इसे अभी हमें सर्व कर लेना है। तो मैं अभी इसे बाहर निकाल रही हूँ। आप चाहे तो इसे अवन में भी सेक सकते हैं। मैं यहाँ पर तवे पर सेक रही हूँ। तो बस यहाँ पर निकाल लिया। अभी थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कितना टेस्टी बना है। और पीछे से भी मैं आपको दिखाऊँगी एकदम से कितना क्रिस्पी सिका हुआ है। तो ये देखिए चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया और पीछे से भी एकदम क्रिस्पी सा टेस्ट टेस्टी लग रहा है। तो बस इसे तोड़ कर दिखाती हूँ, चीज़ अच्छे से मेल्ट हुआ है। ये देखिए कितने अच्छे से अभी भी ये गर्म है थोड़ा तो चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसे आप ज़रूर से बनाइए, बच्चों को खिलाइए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Take care and bye bye.